हेलो एवरिवान आज हम बनाएंगे कुकीज उसकी लिए चाहिए हमें हाफ कप घी वन कप पाउडर शुगर फिर उसे मिक्स कर लें आप इसे अच्छे से फैंट ले और इसे फ्लफी कर लें जिससे हमारी कुकेज अच्छी बनेगी आप इसे पांच-छे मिनट के लिए फैंटें और ये फ्लफी हो चुका है वन कप बेशन इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें त्री फोर्थ कप मेदा थ्री टे स्पून सुझी आफ स्पून इलाची पाउडर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें अब इसका डो रैटी करेंगे अज़ब रहो प्लाची अच्छे से क्पाना तरिव प्लाची अच्छी आफम छोर्थ अब आई लेंगे प्लाची कर लेंगे अभी आफ मेदाए और इसे दो अब आङए अब डो रेडी हो चुका है अब इसको रेस्ट देंगे 5-6 मिनट के लिए अब फ्राइमें में नमक गरम करना है ढगकर 10 मिनट के लिए अब हमारा डो रेडी हो चुका है अब एक ट्रे के उपर फाइल पेपर लगा कर और इसके उपर घी लगा देना है अब हम कुकिस बनाएंगे अब हमारा बाइल अब इसके उपर कट डाल दें अब इसके उपर ड्राइफ्रूट लगाएंगे अब इसके उपर मिल्क लगाना है जिसे कुकिस का कलर अच्छा आएगा अब हम कुकिस को फ्राइपेन में रखेंगे 15-20 मिनट्स के लिए लो फ्लेम पर इस हलकी हलकी ब्राउन हो चुकी है आप इससे पहले बार निकाल ले और इससे ठंडा होने के बाद सर्फ करें अब इसकी प्लेटिंग करेंगे अब इसकी प्लेटिंग करेंगे अब हमारी कुकिस राइडी हो चुकी है आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक शेयर करना बाई बाई झालेगे रेसित करेंगे याई झालेगे यानिक ले झालेड़ को बाई प्लेटिंग करेंगे है ऩजज दो से विप्लेटिंग करेंगे विए अबादिनों आपको से तो से थावे हैं